हेलो फीचर लेडर स्वागत है आप सभी का यूट्यूब चैनल टेक्निकल फिजिक्स में तो थम्रेल आप देख करके समझ चुके हैं कि हमारा जो आज का टॉपिक है वह अंसर्टिंटी प्रिंस्पल का इससे पहले वीडियोस हम अलड़ी डिसकस कर चुके हैं एक्स्प्रेशन जिसमें निकाला था पोजिशन और मोविंटम के अंसर्टिंटी के रस्पेक्ट में तो उसके बेसिक्स और यह इससे प्रिवेस लेक्चर आपने नहीं देखा है तो इसको जाकर आप देख सकते हैं ल है और अगर लॉंग के फॉर्म में आएगा तो उसको कैसे करेंगे यह भी हम डिसकस करते हैं तो तो मांक्स में आराएं टमस ओफ एनर्जी एंटाइम तो आफ लिग सकते हैं कि दा प्रोड़क्ट ऑफ दी अंसर्टेंटी इस इन फाइंडिंग और डिटर्माइन इनर्जी एंड टाइम आफ एनी पार्टिकल इस इक्वल टू और ग्रेटर दैन एच अपन फॉर पाइप विच इस ऑलसो इक्वल टुदी एच कट बाई तो यह एक जनर्रल लाइन मैंने लिग दिये जो की बताती है इस लाइन को डेल्टा इंटो डेल्टा टी शुट भी ग्रेटर आपको दियां भी कि मैंने आपको बताया था कि ढूर्ट के फॉर में किया था यहां एक्वल टो इसको हम है हम यहां पर हमें साथ फोर पाइप के फॉर्म में नुम्रिकल करते हैं तो इसी तरीके से जैसे यह एक्वर्ट में पूछा आता है इन टर्मस ऑफ एंगुलर मोमेंटम और एंगल तो आप इसको लिख सकते हैं डेल्टा जे और डेल्टा ठीटा के फॉर्म में तो डेल्टा जे इंटू डेल्टा ठीटा शुड़ बी ग्रेटर देन और एक्वर्ट एच अपॉन फॉर पाइप तो यह इस्टेट्मेंट आप लिख सकते हैं में इसको ड्राइब कैसे करेंगे अंसर्टिंटी प्रिंस्पल के एंडर्जी टाइम के एक्स्प्रेशन को वह ह आप हम डिस्कस कर सकते हैं कि आगर हम यह बताना हो कि नुकलेस के जो अंदर इलक्टरॉन है वह प्रजेंट क्यों नहीं रह सकता है तो उसका एक्स्प्रेशन भी इस अंसर्टेंटी प्रिंस्पल से दिया जा सकता है जिसको हम अपने आने वाली वीडियो में डेटेल में सब्सक्राइब करेंगे इसी तरीके से बाइंडिग एनरजी किसी भी एलक्टरॉन की जो है एक्टम के अंदर जो मौन रहता है कि हम बैंडिग एनरजी की कैल्कुलेशन भी बहुत आसानी से अंसर्टेंटी प्रिंस्पल की हैं से कर सकते हैं रेडियस आप फस्ट बोहर्स इस प्रोटोन और नूट्रोन रह सकते हैं तो वही क्यों रह सकते हैं बाकी इलक्ट्रोन की रह सकता उसके अंदर यह भी हम इसे ड्राइव कर सकते हैं तो बहुत सारे एप्लिकेशन केह सकते हैं कि इसका जो सिग्निफिकेंश सा अंसर्टेंटी प्रिंस्पल का इन सब बातों के वेरिफिकेशन में भी है तो इसलिए इतना इंपॉर्टेंट हमारा क्वालिटम फिजिक के हम बात करें तो मेल उनिस्ट्री एक्जाम में यह उन तरीके से इसको हम ड्राइब करेंगे इस एक्सप्रेशन को निकाल लेते हैं डिल्टा इंट्यू डिल्टा टी वारा एक्सप्रेशन इसको निकालने के लिए हम कासिटर करते हैं यहां पर let us consider a free particle full free particle हम मान ले रहे हैं जिसका मास m है rest mass कह सकते हैं m और यह particle मूब कर रहा है along x-axis तो हमने यह particle के लिए consider कर लिया कि कोई particle है m मास का जो की x-axis के along move कर रहा है तो इंडिस कंडिशन सब्सक्राइब कर सकते हैं इसको क्या लिख सकते हैं इसको क्या लिख सकते हैं now p square by 2m और यह ऐसा हमने क्यों रहे है because हम जानते है p equal to mv के बराबर होता है momentum जो है mass into velocity momentum को represent करता है अब इसको अगर मैं लिखूँ d equal to d p square by 2m means दोनों तरफ मैंने differentiation apply कर दिया अगर तो यह क्या हो जाएगा इसको हम लिख सकते हैं 2m क्योंकि हमने यहाँ पर rest mass की condition एने कि as a constant इसका mass लिया जा रहा है तो इसको हम कह सकते हैं कि यह value हो जाएगी हमारी 2p dp इसको मैंने differentiate कर दिया तो d equal to if delta e is the uncertainty in energy and delta p is uncertainty in momentum तो इसको क्या लिखा जा सकता है इसको d को हम लिख सकते हैं delta e क्योंकि small difference है तो यह value हो जाएगी हमारी 2 2 से लिखी इधर 2 cancel कर सकते हैं 3 हो जाएगी value p delta p upon m यहाँ से हम क्या लिख सकते है delta p equal to लिखा जा सकता है m upon p into delta e और क्योंकि p का relation momentum जो होता है mass into velocity होता है तो वी की value यहाँ से लिख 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 ली क्योंकि यह भी मैंने बोला आपको कि momentum होता है जाइस को आप ऐसे लिख सकते हैं because p equal to m into v और v बराबर कर जाएगा इसको माल लेते हैं एक question 1 कह देते हैं तो यह question 1 आ गई इसी तरीके से हम एक question और निकालते हैं delta p हमें मिल गया और हम uncertainty principle delta x और delta p का जानते हैं उस एक्सप्रेशन की हैर्ट से यहां पर इसको drive करने जा रहे हैं तो equation 1 हमारे पास आगे है next equation के लिए delta x की value को हम निकालेंगे तो यहां से देखिए delta x की value के लिए हम consider कर लेते हैं फिर से कि let the velocity of particle is V तो अभी अपने जो consider किया था कि particle x axis के along motion में है जिसका mass n है तो मान लेते हैं कि उस particle की velocity V है जो की denote किया सकती है V is denoted as dx by dt तो dx by dt क्या है change in position with respect to time is always known as the velocity तो dx जहां पर uncertainty in position को represent करेगा dt जहां पर uncertainty in time को represent करेगा तो इसलिए इसलिए कि हम इन दोनों डेटा एक्स और डेटा पी की value को कहा पूट कर सकें जो uncertainty principle पोजिशन और momentum के एसपेक्ट में यूज करते हैं वहां से इनहां पर लिख सकते हैं from heisenberg uncertainty principle we have delta x into delta p greater than or equal to h upon 425 तो जहां रखना है एच अपॉन टूपाई से भी आप इसको कर सकते हैं क्योंकि मैंने पहले भी बताया आपको कि from equation 1 and equation 2 in equation number 3 तो हम यहां पर क्या करने जा रहें equation 1 and equation 2 से यह values हम यहां put कर देते हैं तो यह पर कर दे रहा हम इसको तो यह हो जाएगी value delta x की जगह हम लिख सकते हैं वी डेल्टा टी हो जाएगा और डेल्टा पी की जगह है डेल ई अपॉन वी ग्रेटर दर अपॉल टू एच अपॉन वी से वी देखिए यहां पर कैंसल है कि इसको मैं कैंसल आप कर देता हूं तो हमें भी मेरेगा टानों तो डेल्टा ई इंटो डेल्टा टी शुद बी ग्रेटर दैन और इकॉल तो अल्वेज एच अपॉन फॉर पाइग इसको हम नाम देरते हैं एक क्वेशन नम्र फॉर तो यह जी एक क्वेशन फोर नेकली इस इस दा अंसर्टेंटी प्रिंस्पल इस इक्वेशन फोर रिप्रिजेंट्स दी अंसर्टेंटी प्रिंस्पल इन तर्मस ओफ इनर्जी एंड टाइम तो इस तरीके से बहुत आसानी से हम इसको ड्राइब कर लेते हैं और पास नंबर में मैक्सम यह लॉग कुछा सकता है किसी किसी इनिस्टी में टैन माक्स में भी आएगा तो इसमें आपको स्टार्टिंग से पूरा डैनिवेशन डेल्टा पी और डेल्टा एक्स के टम्स में भी करना होगा जिसको आप देख सकते हैं आई बटन पर उसका निं अन्सर्टेंटी इन टाइम दा प्रोड़क्त इज ऑल्वेश ग्रेटर दैन और एक्वल टू आप दी एच अपन फॉर पाई तो आज के लिए इतना ही रखते हैं जल्दी मिलेंगे इनके अप्लिकेशन समलोग देखेंगे किस तरीके से बाइंडिंग अनर्जी कॉम कैल्क अप्लिकेस में देख सकते हैं तो यह सब अप्लिकेशन डिटेल में देखेंगे तो मिलते हैं चलिए जल्दी आप से तब तक के लिए थैंक यू